2024 के लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए हर एक राजनीतिक दल मैदान में एक्टिव है और ये राजनीतिक दल केंद्र की मोदी सरकार को साफ तौर पर खुली चुनौती देते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर साफ तौर पर देखा जा रहा है देश की सियासत में कि एकजुटता का संदेश दिया जा रहा है विपक्षी दलों की तरफ से केंद्र की मोदी सरकार के खिलाफ। क्या वाकई में ये सभी जो राजनीतिक दल हैं वह एकजुट होकर लोकसभा चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे? ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं कि 28 राजनीतिक दल तो एकजुट है, लेकिन इन दलों में बहुजन समाज पार्टी शामिल नहीं है। नमस्कार, मैं प्रांशु राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। दरअसल आपको बता दें कि इंडिया गठबंधन की चौथी बैठक में साफ तौर पर देखने को मिला कि समाजवादी पार्टी की तरफ से एक शर्त रखी गई कि बहुजन समाज पार्टी अगर इस गठबंधन में आती है तो समाजवादी पार्टी इसका हिस्सा नहीं रहेगी। akhilesh yadav और रामगोपाल यादव ने ये बात साफ तौर पर कही और कांग्रेस यहाँ पर सहमति जताती हुई भी नजर आई, लेकिन कांग्रेस और सपा में ठनती हुई नजर आई है कि मुस्लिम और दलित वोट बैंक छिटकता हुआ नजर आएगा। कांग्रेस की तरफ से यहाँ पर यह दावा किया गया है अगर बसपा इसमें नहीं होती है तो इस वोट बैंक को कैसे संभालेंगे। लेकिन समाजवादी पार्टी कहती है कि देखिए यहाँ पर जो वोट बैंक है उसे ट्रांसफर नहीं करती है बहुजन समाज पार्टी और ना ही करा पाएगी, तो ऐसे में यहाँ पर नुकसान ही हो सकता है हमें। अब यहाँ पर अगर बात की जाए मायावती को इस गठबंधन में लाने के बारे में, तो क्या 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए या फिर नेताजी के सपने को पूरा करने के लिए इस पार्टी को नेशनल लेवल तक ले जाने के लिए अब एक बड़ी पहल देखी जा सकती है यहाँ पर यादव कुनबे की बड़ी बहू डिंपल यादव की तरफ से, जो मैनपुरी से सांसद है। डिंपल यादव ने चाचा शिवपाल सिंह यादव को मनाया, फोन किया और बाद में akhilesh yadav के साथ उनके घर भी पहुंची मनाने के लिए और यहाँ पर उनकी मेहनत रंग लाई। शिवपाल सिंह यादव पार्टी से एक बार फिर से जुड़ गए और आज देखिए कि किस तरह से akhilesh yadav रणनीतियों में बदलाव कर रहे हैं। लेकिन मायावती कहती हैं कि गेस्ट हाउस कांड ना हुआ होता तो ये गठबंधन टूटता नहीं, राज्य में सपा और बसपा का गठबंधन राज कर रहा होता। अब देखने वाली बात होगी क्या वाकई में यहाँ पर एक बड़ी पहल की जाएगी डिंपल यादव की तरफ से, क्या वह कोशिश करती हुई नजर आएंगी सपा और बसपा के गठबंधन को बनाने के लिए एक बार फिर से, एक बार फिर से इस वजह से क्योंकि पहले भी सपा और बसपा का गठबंधन रहा है। अब देखना होगा कि डिंपल यादव की तरफ से संपर्क साधने की कोशिश की जाएगी या फिर नहीं, क्योंकि एकजुटता का संदेश विपक्षी दलों की तरफ से लगातार दिया जा रहा है। दूसरी ही तरफ से बसपा से सांसद malook nagar के बड़े बयान से सियासी सरगर्मियां तेज हो चुकी हैं। वह कहते हैं कि माफी मांगनी चाहिए अब यहाँ पर राजनीतिक दलों को और पीएम उम्मीदवारी के लिए मायावती को आगे करना चाहिए, क्योंकि इंडिया गठबंधन का कोई भी वजूद नहीं है अगर बसपा इसका हिस्सा नहीं है। खैर अंतिम फैसला तो मायावती ही लेंगे।
अब देखते हैं कि इन तमाम राजनीतिक बयानों को ध्यान में रखते हुए डिंपल यादव का क्या कुछ फैसला होता है, क्योंकि मायावती भी कहती हैं कि देखिए राजनीति में भविष्य में कभी भी किसी को भी किसी की जरूरत पड़ सकती है। देखते हैं कि आने वाले समय में सपा और बसपा एक बार फिर से एकजुट होगी या फिर नहीं। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS.